Hello MSc, welcome back to my channel. तो आज का हमारा जो वीडियो लेक्चर रहने वाला है, इस पर हम अगेन हमारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की यूनिट photochemistry को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए, photochemistry के अंदर हम पर्टिकुलरली बात कर रहे थे फोटोकेमिकल रिएक्शंस पे। तो फोटोकेमिकल रिएक्शंस को डिस्कस कराने के लिए मैं आपके साथ ऑलरेडी फाइव लेक्चर्स क्लियर करा चुकी हूँ, आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो उन फाइव लेक्चर्स के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी। अगर आपको लेक्चर्स की नीड है, लेक्चर्स देखने हैं तो आप वहां से देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको स्टडी मटीरियल चाहिए, नोट्स चाहिए तो भी आप वहां से देखिएगा, आपको नोट्स भी मिल जाएंगे। ओके, तो देखिए अभी हम आगे बात करते हैं पर्टिकुलरली हमारे लेक्चर नंबर सिक्स पे। और आज के सिक्स लेक्चर पे अगेन हमने हमारा टॉपिक को कंटिन्यू करना है, which is fate of excited molecule. तो देखिए मैं आपको वैसे भी पहले से बोलती हुई आ रही हूँ, हमने ये चीज लेक्चर नंबर फोर्थ पर स्टार्ट की थी, यानी कि ये जो टॉपिक है आपका fate of excited molecule, ये हमने स्टार्ट किया था लेक्चर नंबर फोर्थ पे। और लेक्चर नंबर फोर्थ पे मैंने आपको बताया था fate of excited molecule, जिसे आप रिलैक्सेशन कहते हैं, तो ये प्रोसेस क्या होती है, ठीक है। तो हमने वहां पे यही सेम चीज डिस्कस की थी कि जब भी आपके किसी भी रिएक्शन में, फोटोकेमिकल रिएक्शन में रिलैक्सेशन की प्रोसेस देखी जाती है, तो रिलैक्सेशन की प्रोसेस जनरली दो टाइप से देखी जाती है। एक होती है नॉन रेडिएटिव प्रोसेस, एक होती है रेडिएटिव प्रोसेस। और अगर आप नॉन रेडिएटिव प्रोसेस पढ़ रहे हैं किसी भी फोटोकेमिकल रिएक्शन में ड्यूरिंग रिलैक्सेशन, तो आपको क्या है वहां पर को दो टाइप के ट्रांजिशन देखने को मिलेगा। First one is IC and second one is ISC. IC means internal conversion, ISC मतलब इंटर सिस्टम क्रॉसिंग। और सिमिलरली अगर आपकी जो प्रोसेस हो रही है रिलैक्सेशन की, वो नॉन रेडिएटिव के बदले रेडिएटिव प्रोसेस हो रही है, then उस केस में आपको अगेन दो टाइप के ट्रांजिशन देखने को मिलेंगे, which is fluorescence and phosphorescence. तो मैं आपको लेक्चर नंबर फोर्थ में ये क्लियर कर चुकी थी कि fate of excited molecule relaxation क्या होता है, साथ ही साथ रिलैक्सेशन के लिए जो ये दो प्रोसेसेस आप देखते हैं, non radiative process and radiative processes क्या होती है और इनके ये ट्रांजिशन कहाँ से आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम आगे बढ़े थे लेक्चर नंबर फिफ्थ पे। तो मैंने आपको देखो पहले से ये बोलती आ रही हूँ कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन क्या है, कुछ इस तरीके से आता है, आपसे डायरेक्टली पूछ लेंगे कि एक्सप्लेन आईसी, आप बताइए बताइए कि आईसी क्या होता है, इंटरनल कन्वर्जन क्या होता है, या डायरेक्टली बोल देंगे आईएससी क्या होता है, फ्लोरेसेंस क्या होता है, फॉस्फोरेसेंस क्या होता है। तो मैं इनको छोटा छोटा नहीं बता रही क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है तो थोड़ा सा आपको फुल मटीरियल लिखना पड़ेगा, इसलिए मैंने इस चैप्टर को क्या, मतलब इस टॉपिक को क्या अलग अलग लेक्चर पे कवर किया हुआ है। तो मैंने लेक्चर नंबर फोर्थ पे तो इंट्रो करा दिया था, लेक्चर नंबर फिफ्थ यानी कि इससे पहले वाला जो लेक्चर था उस पर मैंने आपके दोनों ट्रांजिशन कवर किए थे, आईसी क्या होता है एंड आईएससी क्या होता है। सिमिलरली आज हम आगे कंटिन्यू करते हैं हमारे लेक्चर नंबर सिक्स पे। तो आज के सिक्स लेक्चर पे मैं आपको रेडिएटिव प्रोसेस का फर्स्ट ट्रांजिशन एक्सप्लेन करूंगी। दोनों को नहीं कर पाऊंगी आज क्योंकि फ्लोरेसेंस ज्यादा मटीरियल है इसमें। तो फ्लोरेसेंस क्या होता है, ये ट्रांजिशन कब आपको ऑब्जर्व होता है, इसको मैं आपको डिस्कस कराऊंगी। Then इसके बाद जो हमारा लेक्चर नंबर सेवंथ रहेगा उस पर हम बात करेंगे फॉस्फोरेसेंस। ओके, तो मैं ये इंट्रोडक्शन आपको हर लेक्चर पे दे रही हूँ, तो होप आपको ये चीज क्लियर आ रही होगी। तो अगर आपने कोई लेक्चर स्किप किए हैं तो आप पहले उसे देख लीजिएगा ताकि आपको चीजें, ये जो पूरा टॉपिक है ये आसानी से क्लियर हो जाए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर को डायरेक्टली। तो देखिएगा मैंने आपको जैसे बोला हमारा आज का टॉपिक रहने वाला है Fate of excited molecule यानी कि रिलैक्सेशन प्रोसेस, वो भी ऐसी रिलैक्सेशन प्रोसेस जो रेडिएटिव प्रोसेस है, और रेडिएटिव प्रोसेस के अंदर जो दो टाइप को आपको ट्रांजिशन मिलते हैं फ्लोरेसेंस एंड फॉस्फोरेसेंस, इसमें से फर्स्ट टाइप का ट्रांजिशन विच इज फ्लोरेसेंस, इसको हमने आज के लेक्चर पे डिस्कस करना है। अब फ्लोरेसेंस होता क्या है, तो देखो हर जैसे हर लेक्चर पे मैं आपको पहले रफली एक्सप्लेन करती हूँ, देन मैं आपको थ्योरी के साथ लेते हुए चलती हूँ। तो अगेन मैं वही चीज करती हूँ, पहले रफली बता देती हूँ फ्लोरेसेंस होता क्या है, देन हम बात करेंगे अपने थ्योरी पे, ठीक है। तो देखो सारी चीजें मैं आपको यहाँ फ्लोरेसेंस के टाइप एंड ऑल सब कुछ मैं आपको यहाँ पे डिस्कस कराने वाली हूँ, तो अब बस पहले सुनिएगा, आपको डेफिनेटली क्लियर आ जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। तो देखिए ना, फ्लोरेसेंस को मैं आपको कुछ इस तरीके से समझाती हूँ, जैसे ये चीज मैं आपको पहले भी बोल चुकी हूँ कि देखो हमने क्या है ना डिफरेंट टाइप के कंपाउंड की photochemistry पढ़ी हुई है। हमारे सिलेबस में कार्बोनाइल कंपाउंड थे, एरोमेटिक कंपाउंड थे, ऑलिफिन्स थे, हमने इन तीनों टाइप के कंपाउंड के लिए photochemistry पढ़ी हुई है, कैसे इनमें फोटोकेमिकल रिएक्शंस होती है, ओके। अब इन तीनों टाइप के सिस्टम के लिए, इन तीनों टाइप के कंपाउंड के लिए हमने एक चीज कॉमन देखी थी, वो ये कि जब भी आप फोटोकेमिकल रिएक्शन कराते हैं तो आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल डायरेक्टली कभी भी प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि देखिए आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल होता है इनिशियली वो ग्राउंड स्टेट यानी कि एस जीरो स्टेट में होता है। तो जब भी आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल ग्राउंड स्टेट में होता है वो कभी भी डायरेक्टली प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होता। आपको आपके रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को क्या है पहले एक्साइटेड स्टेट में भेजना होता है। जब ये अपनी एक्साइटेड स्टेट एस वन स्टेट भी हो सकती है, टी वन स्टेट भी हो सकती है, कोई भी एक्साइटेड स्टेट हो सकती है, सिंगलेट भी ट्रिपलेट भी। तो अगर कोई भी एक्साइटेड स्टेट में ये चला गया तब जाके आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल क्या है प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा। अदरवाइज अगर वो ग्राउंड स्टेट में है तो ग्राउंड स्टेट में कभी भी आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि अगर हमको फोटोकेमिकल रिएक्शन करानी है तो हमने हमारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को जो कि इनिशियली ग्राउंड स्टेट में है उसे उसकी एक्साइटेड स्टेट में भेजना होगा। और कैसे भेजेंगे? ऑब्वियस सी बात है, हम तो photochemistry पढ़ रहे हैं, हमारे पास रिएक्शन कंडीशन में क्या होंगे, फोटोन होंगे। तो हम क्या कर सकते हैं, अपने रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को इरेडिएट कर सकते हैं in the presence of photon. तो जैसे ही ये इरेडिएट होंगे in the presence of photon तो आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल में जो इलेक्ट्रॉन है वो ग्राउंड लेवल से उठ के एक्साइटेड लेवल पे चले जाएंगे। अब इलेक्ट्रॉन की स्पिन कैसे, देखो ये चीज मैंने आपको लास्ट लेक्चर पे भी बताई थी, ये चीज मैं आपको एक सेपरेट लेक्चर जिसमें मैंने सिंगलेट और ट्रिपलेट स्टेट एक्सप्लेन किया वहां भी बताई है कि आपका जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन होगा जो कि इनिशियली ग्राउंड स्टेट में है उसकी स्पिन कैसी है, उसके बेसिस पर आपको ये दो टाइप की एक्साइटेड स्टेट मिलती है, सिंगलेट एंड ट्रिपलेट। तो अभी जिस हम इतना बोलते हैं कि अगर आपको कोई भी एक्साइटेड स्टेट मिल गई सिंगलेट एंड ट्रिपलेट तो जाके आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा। ऐसे हमारी फोटोकेमिकल रिएक्शन होती है। इसका मतलब क्या है, जब भी हम फोटोकेमिकल रिएक्शन करा रहे हैं कुछ ना कुछ ट्रांजिशन हमको देखने को मिलता है और उसी ट्रांजिशन की वजह से हमें ये चार टाइप के phenomena IC, ISC, fluorescence and phosphorescence देखने को मिलता है। तो होता क्या है, मैं इसको भी आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखिए सोचिए इनिशियली आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल था वो ये ग्राउंड स्टेट में प्रेजेंट था। सपोज कीजिए ये आपकी ग्राउंड स्टेट है, तो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को मैं बनाती नहीं हूँ, मैं रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करती हूँ। तो सपोज कीजिए आपकी ये ग्राउंड स्टेट है, यहाँ पे आपके इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट थे, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रॉन यहाँ प्रेजेंट थे।
अब हुआ क्या, आप फोटोकेमिकल रिएक्शन करा रहे हैं, आपने इलेक्ट्रॉन को कहाँ भेजना होगा, एक्साइटेड लेवल पर, तभी आपका प्रोडक्ट बनेगा। तो आपने इसे इरेडिएट किया with the help of H nu radiation, जिसकी वजह से जो आपका इलेक्ट्रॉन है वो क्या होगा, लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल पे शिफ्ट हो जाएगा। तो पहले मैं इन एनर्जी लेवल्स को नेम दे देती हूँ। तो देखिए ये वाले जो एनर्जी लेवल्स है ये सिंगलेट के है। क्यों है? क्योंकि आपको मैंने बोला है सिंगलेट के एनर्जी लेवल्स क्या होते हैं, ट्रिपलेट से ज्यादा होते हैं, ज्यादा होता है मतलब ऊपर होता है, यानी कि सिंगलेट स्टेट की एनर्जी की वैल्यू क्या होती है, ज्यादा होती है कंपेयर टू ट्रिपलेट। और क्यों होती है ये मैंने कल भी आपको बताया था और वो सेपरेट लेक्चर पे भी मैंने बताया, तो होप वो आप देख रहे होंगे। तो होगा क्या, ये मेरी सिंगलेट स्टेट है, इसे मैं एस वन स्टेट कहूंगी, एस टू स्टेट कहूंगी, एस थ्री स्टेट करूंगी, यानी कि ये मेरी सिंगलेट स्टेट है, सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट है, लेकिन सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट फर्स्ट है, ये सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट सेकंड है, ये सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट थर्ड है। सिमिलरली इसके करस्पॉन्डिंग ट्रिपलेट भी बनाऊंगी। ट्रिपलेट की एनर्जी थोड़ी कम होती है तो मैंने टी वन को क्या है एस वन के बराबर में नहीं रखा, थोड़े नीचे रखा, जिसकी वजह से क्या हुआ, ये टी टू बना, ये टी थ्री बना। तो आप देख सकते हैं सिंगलेट की एनर्जी ज्यादा है, जितना आप ऊपर जाते हैं एनर्जी की वैल्यू बढ़ती है ना, तो सबसे ज्यादा एनर्जी एस थ्री की है, देन टी थ्री की है, देन एस टू की है, देन टी टू की है, देन एस वन की है, देन लास्टली टी वन की है, ठीक है। तो ये आपके एनर्जी लेवल्स हुए। तो हम बात क्या कर रहे थे, हम बात ये कर रहे थे कि आपने अपने इलेक्ट्रॉन में क्या डाले, फोटोन्स डाले, आपके इलेक्ट्रॉन ने क्या को क्या किया, आपने इरेडिएट किया with the help of photon. तो अगर आपके इलेक्ट्रॉन्स को, ठीक है, एनर्जी मिल जाएगी, वो एक्साइटेड हो जाएंगे, तो वो क्या करेंगे, ट्रांजिशन करेंगे, यानी कि लोअर एनर्जी लेवल से अपर एनर्जी लेवल पे जाएंगे। तो देखिए ना, अगर आपके इलेक्ट्रॉन, देखो यहाँ है, अगर मैं आपके इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन कराती हूँ कुछ इस लेवल पे, यानी कि एस टू लेवल पे, और स्पिन को मैं एज इट इज रहने दे रही हूँ। देखो स्पिन आपकी कैसी थी, एंटी क्लॉकवाइज, और मैंने इस एंटी क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन को उठाया और ऊपर शिफ्ट कर दिया। तो देखो ये जो मुझे ट्रांजिशन मिला, आप देख सकते हैं, ये जो मुझे ट्रांजिशन मिला इसे हम बोलते हैं सिंगलेट ट्रांजिशन, ठीक है। ये जो हमारा ट्रांजिशन है, ये जो एक्साइटेड स्टेट बनी, सिंगलेट बोलते हैं। सिंगलेट में क्या होता है, जो स्पिन होती है ड्यूरिंग ट्रांजिशन वो चेंज नहीं होती। आपने ट्रांजिशन कराया यहाँ पे, बिल्कुल सही, ट्रांजिशन आपने यहाँ पे कर, कराया, बट ट्रांजिशन के टाइम की इलेक्ट्रॉन की जो स्पिन है, इलेक्ट्रॉन की जो स्पिन है उसमें आपको चेंज देखने को नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? बिकॉज आपने जो इलेक्ट्रॉन उठाया था वो किस डायरेक्शन में था, एंटी क्लॉकवाइज, और ट्रांजिशन के बाद भी वो कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज। तो अगर आपको ऐसी सिचुएशन मिलती है तो आपको हमेशा ही सिंगलेट स्टेट मिलती है। तो ये मैंने सिंगलेट स्टेट बना दिया। सिमिलरली ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो इस स्टेट में ना जाके इस स्टेट में चले जाए, क्योंकि सिंगलेट में भी जा सकता है, ट्रिपलेट में भी जा सकता है। तो अगर वो ट्रिपलेट में गया तो क्या होगा, देखिए मैं अगेन इसे एस टू में भेज रही हूँ, तो अगर ये एस टू में जाएगा तो ये अपनी स्पिन को चेंज कर देगा। आप देखिए पहले वो एंटी क्लॉकवाइज था, यानी कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में था, अब वो अपवर्ड डायरेक्शन में चला गया, यानी कि जब उसने ट्रांजिशन कराया, ट्रांजिशन के टाइम पे इलेक्ट्रॉन की स्पिन में आपको चेंज देखने को मिला। तो जब आपको चेंज देखने को मिलता है तो उसे आप क्या बोलते हैं, ट्रिपलेट स्टेट। समझ में आया? यानी कि देखो स्पिन आपकी डाउनवर्ड थी, अब वो क्या होगी, अपवर्ड, यानी कि ट्रांजिशन के टाइम पे स्पिन में चेंज आया, तो इसे आप क्या बोलते हैं, ट्रिपलेट स्टेट, यानी कि ट्रांजिशन के टाइम पे अगर स्पिन में चेंज आए तो स्टेट जो आपको मिलती है उसे मिलता है ट्रिपलेट स्टेट। और एक और चीज मैं यहीं पे आपको डिस्कस करा देती हूँ, क्योंकि नीचे हमने वो चीज डिस्कस ही करनी है तो पहले ही क्लियर कर देती हूँ ताकि नीचे प्रॉब्लम ना आए। इनकी आप स्पिन मल्टीप्लिसिटी की भी बात कीजिए, मैंने जैसे आपको लास्ट लेक्चर पे भी बताया था, स्पिन मल्टीप्लिसिटी यानी कि एम की वैल्यू आप कैसे निकालते हैं, टू एस प्लस वन से निकालते हैं। तो देखिए अगर आपका ट्रांजिशन सिंगलेट में हुआ है तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी की वैल्यू आपको वन मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी। कैसे मिलेगी, देखिए होगा क्या आपका, ये क्या होता है हाफ, ये क्या होता है हाफ, एक पॉजिटिव होता है एक नेगेटिव होता है। तो पॉजिटिव हाफ और नेगेटिव हाफ को अगर आप सम करेंगे तो ये किसके इक्वल आएगा, जीरो के इक्वल आएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, m is equal to two into S की वैल्यू जीरो, स्पिन की वैल्यू जीरो प्लस वन, तो आपको मल्टीप्लिसिटी किसके इक्वल मिली, वन के इक्वल मिली। तो सिंगलेट के केस में मल्टीप्लिसिटी कितनी होती है आपकी, वन होती है, लेकिन ट्रिपलेट के केस में मल्टीप्लिसिटी आपकी कितनी होती है, थ्री होती है। मैं इनको इरेज करके आपको अगेन शो करती हूँ। देखिए फॉर्मूले पे आप पुट कीजिए, एस की वैल्यू पुट कीजिए। देखो यहाँ पे जो है एक इलेक्ट्रॉन की स्पिन क्या है, प्लस हाफ, और प्लस करके दूसरे की भी है वैल्यू क्या है आपकी, प्लस हाफ, बिकॉज इन दोनों की डायरेक्शन क्या है, सेम है, दोनों अपवर्ड डायरेक्शन में है, तो इसकी जो स्पिन है वो ही इसकी स्पिन है। लेकिन इन दोनों के केस में उल्टा है, इसकी प्लस हाफ तो इसकी माइनस हाफ, तो प्लस प्लस ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन। तो आप यहाँ पर टू एस प्लस वन में इसकी वैल्यू रख दीजिए, टू इंटू एस यानी कि one plus one is equal to क्या हो जाएगा आपका थ्री, यानी कि मल्टीप्लिसिटी ट्रिपलेट के लिए क्या हो जाती है, थ्री, ठीक है। तो सिंगलेट के लिए मल्टीप्लिसिटी होती है वन और ट्रिपलेट के लिए मल्टीप्लिसिटी होती है थ्री। ये चीज भी आपको माइंड पर रखनी है, ठीक है। तो ये जस्ट मैंने आपको बेसिक बता दिया। अब फ्लोरेसेंस क्या होता है, देखो मैंने सामने लिखा हुआ है फ्लोरेसेंस मतलब multiplicity not change. Multiplicity not change का मतलब क्या हुआ, देखो मैंने क्या बोला, ये सब के सब क्या आपकी ट्रांजिशन है, तो होता कुछ इस टाइप से है। देखो मैं इनको एक बार इरेज करती हूँ। मैंने आपको बोला कि आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रॉन इनिशियली क्या थे, ग्राउंड लेवल पर था, ठीक है, लेकिन आपने क्योंकि फोटोकेमिकल रिएक्शंस पढ़ रहे हैं, आपके पास फोटोन है, तो आपने इलेक्ट्रॉन को इरेडिएट किया with the help of photon, जिसकी वजह से वो हायर एक्साइटेड लेवल पर चले गए, ठीक है। तो हायर एक्साइटेड लेवल तक तो हमने पहुंचा दिया इलेक्ट्रॉन को, लेकिन उसके बाद क्या होगा, अब ये चीज हमने समझनी है। देखिए हुआ कुछ इस टाइप से, आपका इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड लेवल पे चला गया, एक्साइटेड लेवल इज एस टू। तो देखो एस टू ये जो आपकी एक्साइटेड लेवल है, आपको पता है एक्साइटेड लेवल पे एनर्जी की वैल्यू क्या होती है, बहुत ज्यादा होती है। एनर्जी की वैल्यू ज्यादा होने की वजह से ये स्टेट आपकी क्या होती है, अनस्टेबल होती है। तो अगर आपकी एस टू स्टेट अनस्टेबल है तो इसका मतलब यहाँ जो आपका इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है ये भी आपका अनस्टेबल है, बिकॉज इसके पास एक्सेस में एनर्जी है। अब बताइए क्या कोई चीज अनस्टेबल रहना चाहती है, नहीं रहना चाहती है, ये अपने आप को अब स्टेबल करने का ट्राई करेगी। अब ये स्टेबल कैसे करेगी, अपने आप को लोअर एनर्जी लेवल पर डाल के। देखो अगर ये एस वन लेवल पर चले जाए या फिर एस जीरो लेवल पर चले जाए तो यहाँ पे क्या होगा, एनर्जी की वैल्यू देखो एस वन और एस जीरो पे एनर्जी की वैल्यू आपकी लेसर होगी कंपेयर टू एस टू, जिसकी वजह से क्या होगा, अगर यहाँ एनर्जी की वैल्यू कम है तो यहाँ पे आपको स्टेबिलिटी ज्यादा मिलेगी कंपेयर टू एस टू। तो आपका इलेक्ट्रॉन क्या सोचेगा कि चलो मैं एस टू लेवल से एस वन या एस जीरो लेवल पे चला जाता हूँ, क्योंकि ये जो लेवल है ये मेरे से कम एनर्जी के लेवल है, ओके।
और अगर मैं यहाँ चले जाऊँगा तो मेरी एनर्जी रिलीज हो जाएगी और मैं थोड़ा सा स्टेबल हो जाऊँगा। तो वही चीज आपका कौन करेगा, इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, सपोज अगर मैं इसे S1 एनर्जी लेवल पर डालूं तो S1 की एनर्जी भी S2 की कंपेयर में थोड़ी कम है, जिस वजह से इलेक्ट्रॉन को यहाँ थोड़ी सी स्टेबिलिटी फील होगी। तो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, देखेगा कि इन दोनों एनर्जी लेवल्स के बीच में कितना डिफरेंस है। सपोज एनर्जी का जो डिफरेंस है वो डेल्टा है, तो आपका इलेक्ट्रॉन क्या है, ये डेल्टा अमाउंट की एनर्जी को बाहर रिलीज करेगा और जैसे ही इससे डेल्टा अमाउंट की एनर्जी निकल जाएगी तो ये आपका S2 लेवल से उठ के कहाँ चला जाएगा, S1 लेवल पे चले जाएगा। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डी एक्साइटेशन, ठीक है, इसे आप बोलते हैं डी एक्साइटेशन या फिर आप बोल सकते हैं रिलैक्सेशन। इसी प्रोसेस को आप बोलते हैं रिलैक्सेशन और इसी को बोला जाता है फेट ऑफ एक्साइटेड मॉलिक्यूल। मतलब ये जैसा आपको ये बोलता है, अगर आपका इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड लेवल पे चला गया तो एक्साइटेड लेवल पे अनस्टेबिलिटी फील करने की वजह से वो अगेन क्या है, ट्रांजिशन करके लोअर एनर्जी लेवल पे आएगा। तो ये जो ट्रांजिशन होता है इसे आप डी एक्साइटेशन भी बोल सकते हैं, रिलैक्सेशन भी बोल सकते हैं, साथ ही साथ इसी को फेट ऑफ एक्साइटेड मॉलिक्यूल बोला जाता है। अब यहाँ पे जो आपका ये ट्रांजिशन हुआ हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल पे, यानी कि S2 से S1 में ये जो ट्रांजिशन हुआ ये डिफरेंट तरीके तरीके से होता है। जैसे अगर आप नॉन रेडिएटिव प्रोसेस पढ़ते तो यहाँ जो आपकी रेडिएशन निकली है, ठीक है, वो किसके फॉर्म में होती है, रेडिएशन के अलावा किसी दूसरे एनर्जी के फॉर्म में होती है, जैसे हीट, ठीक है। यानी कि आप बोल सकते हैं ये जो रेडिएटिव और नॉन रेडिएटिव प्रोसेस का कॉन्सेप्ट आया है वो किसके बेसिस पे आया है कि ये जो आपने एनर्जी बाहर निकाली जब आप ट्रांजिशन करा रहे थे, डी एक्साइटेशन करा रहे थे, तो ये जो आपकी बाहर एनर्जी निकली ये किस फॉर्म में, एनर्जी के किस फॉर्म में निकली, अगर ये फोटोन के फॉर्म में या फिर रेडिएशन की फॉर्म में निकलती तो इसे आप बोलते हैं रेडिएटिव प्रोसेस। लेकिन अगर ये रेडिएशन के अलावा किसी दूसरे फॉर्म में निकलती जैसे हीट, तो इसे आप बोलते हैं नॉन रेडिएटिव प्रोसेस। तो नॉन रेडिएटिव प्रोसेस तो मैंने पढ़ा दी, और नॉन रेडिएटिव प्रोसेस में जो दो ट्रांजिशन आपको मिलते हैं इसे बोलते हैं आईसी एंड आईएससी। तो हमने इस पर डिस्कशन ले लिया। अभी मैं आपको पर्टिकुलरली रेडिएटिव प्रोसेस की बात कराऊं तो सपोज कीजिए जब आपका डी एक्साइटेशन हुआ, आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल S2 से S1 स्टेट में गया और कुछ अमाउंट की एनर्जी को उसने रिलीज किया और जो एनर्जी निकली वो किसके फॉर्म में निकली, रेडिएशन या फिर फोटोन्स के फॉर्म में निकली, तो इसे आप बोलेंगे रेडिएटिव प्रोसेस। और इस रेडिएटिव प्रोसेस में जो ट्रांजिशन होगा वो आइदर फ्लोरेसेंस या फिर फॉस्फोरेसेंस ही होगा। यहाँ पे आपको आईसी एंड आईएससी देखने को नहीं मिलेगा, बिकॉज आईसी एंड आईएससी तब मिलता है जब आपकी रेडिएशन क्या है फोटोन की जैसी नहीं होती, या फिर जो आपकी लाइट निकल, सॉरी जो आपकी एनर्जी निकल रही है वो रेडिएशन के फॉर्म में नहीं होती है। अगर रेडिएशन की फॉर्म में नहीं है तब आपको ये दोनों ट्रांजिशन देखने को मिलेंगे, ये दोनों नहीं मिलेंगे। समझ में आ रहा? तो यहाँ पे अगर मैं बोलूं कि ये जो लाइट आपकी निकल रही है, ठीक है, ये जो एनर्जी आपकी निकल रही है वो in the form of radiation निकल रही है, तो यहाँ जो आपको ट्रांजिशन मिला है वो फ्लोरेसेंस और फॉस्फोरेसेंस में से कोई एक होगा। तो फ्लोरेसेंस है कैसे पता चलेगा? देखिए फ्लोरेसेंस कब होता है, जब आपकी मल्टीप्लिसिटी में कोई चेंज नहीं आता। इसका मतलब देखो आपने ट्रांजिशन कहाँ से कहाँ कराया? S2 से S1 में कराया। तो देखो जब आप S2 से S1 में जा रहे थे, क्या मल्टीप्लिसिटी चेंज हुई? नहीं हुई। हम हमको मालूम है, मैंने पहले बोल दिया सिंगलेट की मल्टीप्लिसिटी वन होती है और सिंगलेट की मल्टीप्लिसिटी वन होती है। तो पहले भी वन थी, आफ्टर भी वन है, मतलब कि ट्रांजिशन करा लिया, ठीक है, पहले भी वन थी और बाद में भी वन है, जिस वजह से क्या है स्पिन मल्टीप्लिसिटी में कोई भी चेंज नहीं आया। और तो जब स्पिन मल्टीप्लिसिटी में कोई भी चेंज नहीं आता है तो उस टाइम पे जो आपको ट्रांजिशन मिलता है उसे आप बोलते हैं फ्लोरेसेंस। यानी कि ये जो ट्रांजिशन मैंने आपको दिखाया इसे आप क्या बोलेंगे, फ्लोरेसेंस। ओके, लेकिन अगर मैं इसको कुछ स्टेप से कर दूं, देखिए मैं इसे क्या कर रही हूँ, एक मिनट रुकिएगा, ठीक है, इसको मैंने हटा दिया। देखो आपका इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड लेवल पे था, S2 level पे था, ठीक है, लेकिन अगर मैंने इसे S2 से क्या है लोअर एनर्जी लेवल पे ले जाना है तो S2 के कंपेयर में क्या है T2 भी तो लोअर एनर्जी का है, आप देख सकते हैं S2 की एनर्जी यहाँ है, T2 की यहाँ है, ठीक है, T1 भी क्या है लोअर एनर्जी का है, तो जरूरी तो नहीं है कि वो सिंगलेट से सिंगलेट में जाए, वो सिंगलेट से ट्रिपलेट में भी जा सकता है। तो अगर मैं ऐसा करूं कि मैं इसका ट्रांजिशन जो करा रही हूँ शिफ्टिंग, वो कहाँ से कराऊं, S2 से T2 में कराऊं, यानी कि इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ पे भेजूं और इनके बीच में जो एनर्जी डिफरेंस है उस अमाउंट की एनर्जी को बाहर निकालूं, तो होगा क्या, अगर मैं S2 से T2 में जाऊंगी, समझ में आ रहा है ना, S2 की एनर्जी ज्यादा है, T2 की कम है, तो इलेक्ट्रॉन क्या है S2 से T2 में भी जा सकता है। तो अगर आपने इलेक्ट्रॉन को S2 से S1 में ना भेज के S2 से T2 में भेज दिया, देन उस केस में आप देखिए मल्टीप्लिसिटी में कोई चेंज आया या फिर नहीं आया? बिल्कुल आया। कैसे आया? सिंगलेट की मल्टीप्लिसिटी इज वन, ट्रिपलेट की मल्टीप्लिसिटी इज थ्री। इसका मतलब क्या हुआ कि आपकी मल्टीप्लिसिटी क्या हुई आफ्टर ट्रांजिशन और बिफोर ट्रांजिशन क्या हो रही है, चेंज हो रही है, वन और थ्री हो रही है, जिसका मतलब जब मल्टीप्लिसिटी चेंज होगी उस केस में जो ट्रांजिशन मिलेगा उसे आप बोलेंगे फॉस्फोरेसेंस। तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आपने बस ये चीज माइंड पर रखनी है कि जब भी आप डी एक्साइटेशन करा रहे हैं, जब भी आप रिलैक्सेशन करा रहे हैं, उस टाइम पे जो एनर्जी आपकी बाहर निकल रही है वो किस फॉर्म में, देखो अगर वो रेडिएशन की फॉर्म में होगी तो बन जाएगी रेडिएटिव प्रोसेस, अगर रेडिएशन के अलावा हीट के फॉर्म में होगी या फिर कोई दूसरे फॉर्म में होगी तो उसे आप बोलोगे नॉन रेडिएटिव प्रोसेस। और अगर आपकी प्रोसेस नॉन रेडिएटिव है देन उस केस में सिर्फ आप ये दोनों ट्रांजिशन देख सकते हैं, वहां ये दोनों ट्रांजिशन अब्सेंट रहते हैं। सिमिलरली अगर आपकी रेडिएशन के फॉर्म में आपका आपकी एनर्जी निकल रही है देन उस केस में आपको सिर्फ ये दोनों ट्रांजिशन मिलेंगे, ये दोनों नहीं मिलेंगे। और ये दोनों आईसी एंड आईएससी जो है वो फ्लोरेसेंस और फॉस्फोरेसेंस के ही जैसे हैं। देखो अगर आप आईसी देखेंगे यहाँ बोल रहा है मल्टीप्लिसिटी is not change, fluorescence में भी बोल रहा है मल्टीप्लिसिटी इज नॉट चेंज. तो यहाँ पे होता ये है कि फ्लोरेसेंस और आईसी क्या है, सेम कॉन्सेप्ट है, आईएससी और फॉस्फोरेसेंस सेम कॉन्सेप्ट है। डिफरेंस ये है कि आपको आईसी तब मिलेगा जब आपकी प्रोसेस नॉन रेडिएटिव होगी, फ्लोरेसेंस तब मिलेगा जब आपकी प्रोसेस रेडिएटिव होगी। बस इतना सा बेसिक डिफरेंस है, बाकी सारी चीजें बहुत ईजी। ओके, तो देखो कितना आसान था। अब देखो इसी चीज को मैंने देखो यहाँ पे आपको पहले ही मल्टीप्लिसिटी वगैरह के कॉन्सेप्ट बता दिए। अब मैं आपको जब थ्योरी के साथ लेते हुए चलूंगी आपको दोबारा से कोई भी चीज एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए अब हम थ्योरी के थ्रू चलते हैं, तो सुनिएगा ये क्या बोल रहा है। तो फर्स्टली आपको यही लिखना है, अगर आपसे फॉस्फोरेसेंस पूछ लिया जाए या फिर फ्लोरेसेंस पूछ लिया जाए तो आप फर्स्टली क्या लिखेंगे, सबसे पहले बताएंगे कि fate of excited molecule क्या होता है। दो प्रोसेस होती है, रेडिएटिव एंड नॉन रेडिएटिव। तो नॉन रेडिएटिव की अभी हमें नीड नहीं है क्योंकि हमसे फ्लोरेसेंस पूछा है, तो हम रेडिएटिव प्रोसेस को एक्सप्लेन करेंगे। तो ये बोल रहा है रेडिएटिव प्रोसेस क्या होता है, the relaxation और de excitation process which is accompanied with the emission of a radiation, this is called as a radiative process. तो मैंने आपको बता दिया है रेडिएटिव प्रोसेस क्या होती है, तो मैं अगेन आपको सिंपली दोबारा बोल रही हूँ। देखो रिलैक्सेशन और डी एक्साइटेशन मतलब एक ही हुआ। डी एक्साइटेशन मतलब समझ में आ रहा है आसानी से। डी एक्साइटेशन मतलब क्या हुआ, देखिए आपके पास ग्राउंड स्टेट होती है, आपके पास एक्साइटेड स्टेट होती है। जब आप ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जाते हैं तो इसे आप बोलते हैं एक्साइटेशन। आपने यहाँ पे क्या किया, एक्साइटेशन किया। लेकिन अगर आप एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में आएंगे तो आप क्या कहेंगे, एक्साइटेशन का उल्टा किया, which is D excitation. तो वो ही डी एक्साइटेशन की बात की जा रही है। जब आप एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट पे आते हैं इसी को आप बोलते हैं डी एक्साइटेशन। सिमिलरली रिलैक्सेशन मतलब रिलैक्स हो जाना। आपका इलेक्ट्रॉन क्या था, पहले एक्साइटेड लेवल पे था, लेकिन ये क्या था, अनस्टेबल था। तो इसने अपने आप को स्टेबल करने के लिए कहाँ आए, ग्राउंड स्टेट में, यानी कि एक्साइटेड स्टेट में वो अनस्टेबल था, ग्राउंड स्टेट में क्या हो गया, वो स्टेबल हो गया, यानी कि अब वो क्या हो गया, रिलैक्स हो गया। तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि ये क्या हो गया, एक टाइप का रिलैक्सेशन प्रोसेस। तो अगर आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो एक्साइटेड लेवल से ग्राउंड लेवल पे आ रहे हैं, जैसे मैंने आपको ऊपर भी दिखा दिया, एस टू से एस वन में आना यानी कि एक्साइटेड लेवल से ग्राउंड लेवल पे आना, एस टू से टी टू में आना यानी कि एक्साइटेड लेवल से ग्राउंड लेवल पे आना, या फिर आप बोल सकते हो हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल पे आना। इस टाइप की प्रोसेस को ही क्या बोला जाता है, रिलैक्सेशन। तो ये बोला जब भी आप रिलैक्सेशन कराएंगे, जब भी आप डी एक्साइटेशन कराएंगे तो कुछ ना कुछ अमाउंट की एनर्जी निकलेगी। ऑब्वियस सी बात है, हायर एनर्जी से लोअर एनर्जी पे जा रहे हैं तो एनर्जी क्या हो रही है, रिड्यूस हो रही है। तो एनर्जी रिड्यूस हो रही है तो कुछ ना कुछ अमाउंट की एनर्जी आपकी बाहर निकलेगी। तो ये बोला जो एनर्जी आपकी बाहर निकल रही है वो किसके फॉर्म में निकलेगी, अगर रेडिएशन की फॉर्म में, फोटॉन्स की फॉर्म में बाहर एमिट होगी, यानी कि जो एमिशन होगा वो किसका होगा, रेडिएशन का होगा या फिर फोटॉन्स का होगा। ऐसी प्रोसेस को आप क्या बोलते हैं, रेडिएटिव प्रोसेस। कितना आसान है, समझ में आया। सेम चीज आगे क्या बोल रहा है, ये बोल रहा था एक्साइटेड मॉलिक्यूल में emit the radiation absorb और द मॉडिफाइड रेडिएशन। तो देखिए ये पॉइंट भी आपको माइंड पर रखना है कि जो एक्साइटेड मॉलिक्यूल आपकी रेडिएशन एमिट कर रहा है वो रेडिएशन क्या है, एब्जॉर्ब रेडिएशन के इक्वल भी हो सकती है और मॉडिफाइड रेडिएशन के इक्वल भी हो सकती है। मतलब क्या हुआ, देखिए मतलब कुछ इस टाइप का है कि सपोज आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल था, मैं यहाँ आपको शो करती हूँ, देखिए मैं इनको इरेज कर देती हूँ, ठीक है। आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल था उसके इलेक्ट्रॉन्स मैंने आपको यहाँ पे शो किए, एक आपका एस जीरो पे है, दूसरा इलेक्ट्रॉन एस टू लेवल पे चला गया। अब आपने यहाँ रिलैक्सेशन कराना है, डी एक्साइटेशन कराना है, यानी कि इसे आपने उठा के लोअर एनर्जी लेवल पे भेजना है, यानी कि यहाँ भेजना है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, सपोज इन दोनों एनर्जी लेवल के बीच का डिफरेंस है डेल्टा, तो आपके इलेक्ट्रॉन को इस लेवल से इस लेवल पे आने के लिए ये डेल्टा अमाउंट की एनर्जी को रिलीज करना होगा, तब जाके ये इस लेवल यानी कि एस वन लेवल पे आएगा। इतनी चीज समझ में आई। लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि ये जो एक्साइटेड मॉलिक्यूल रेडिएशन को एमिट करता है वो रेडिएशन जो है वो किसके इक्वल हो सकती है? रेडिएशन एब्जॉर्ब और मॉडिफाइड रेडिएशन। इसका मतलब ये बोल रहा है कि ये जो रेडिएशन आपकी बाहर निकली है, ये जो डेल्टा अमाउंट का फोटोन आपका बाहर निकला है, जो आपकी रेडिएशन बाहर निकली है, इसकी जो वैल्यू होगी ना, ये एब्जॉर्ब रेडिएशन के इक्वल भी हो सकती है और इक्वल नहीं भी हो सकती है। समझ में आ रहा ना कि सपोज मैं देखू ना, मैं वापस से बोल रही हूँ कि आपके इलेक्ट्रॉन ने क्या है, डेल्टा अमाउंट की एनर्जी ऑब्जॉर्ब की थी। देखिए आपके इलेक्ट्रॉन ने सपोज डेल्टा अमाउंट की एनर्जी ऑब्जॉर्ब की थी और वो इस एक्साइटेड स्टेट में गया, एब्जॉर्ब उसने कितनी कितनी की थी, डेल्टा अमाउंट की एनर्जी। लेकिन जब वो उसने डी एक्साइटेशन किया, यानी कि हायर एनर्जी लेवल से वो लोअर एनर्जी पे गया, तो उसने कुछ अमाउंट की एनर्जी को रिलीज किया। तो ये जो रिलीज की गई एनर्जी है, ये जो आपकी एमिशन वाली एनर्जी है, मे बी इसकी एनर्जी क्या है, एब्जॉर्ब के इक्वल भी हो सकती है या फिर मॉडिफाइड भी हो सकती है, यानी कि वो ज्यादा भी हो सकती है। ऐसा जरूरी नहीं है कि जितनी उसने ऑब्जर्व की थी उतनी ही वो एमिट करे, ऐसा हो सकता है कि जितनी उतनी ऑब्जर्व की थी उससे ज्यादा भी वो एमिट कर सकता है, ऐसे भी चांसेस होते हैं। इतनी चीज क्लियर आई। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, ये बोल रहा था रेडिएटिव डी एक्साइटेशन जो है उसमें आपको दो टाइप के ट्रांजिशन मिलते हैं, फ्लोरेसेंस एंड फॉस्फोरेसेंस। फॉस्फोरेसेंस को डिस्कस नहीं करना अभी, हम पर्टिकुलरली बात करेंगे फ्लोरेसेंस पे। तो देखिए अब आ जाइए अपने पर्टिकुलर टॉपिक फ्लोरेसेंस पे। तो देखिए मैंने फ्लोरेसेंस को रफली आपको समझा दिया है। अब क्या है, मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट इसकी थ्योरी भी डिस्कस करा देती हूँ, एग्जांपल्स भी डिस्कस कराऊँगी, एंड then lastly इसके Diagram को भी देखेंगे और लास्टली इसकी मैकेनिज्म आप इसे कैसे रिप्रेजेंट करते हो, किस मैकेनिज्म से आप इसको दिखाओगे कि फ्लोरेसेंस हो रहा है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखो आसान सा है, सुनिएगा। तो मैंने आपको रफली तो एक्सप्लेन कर दिया, अभी जस्ट मैं आपको ये बोल रही हूँ कि फ्लोरेसेंस के लिए आपने जस्ट दो पॉइंट माइंड पर रखना है। पहला पॉइंट तो ये कि फ्लोरेसेंस आपको तब देखने को मिलेगा जब ड्यूरिंग रिलैक्सेशन या फिर आप बोल सकते हो जब ड्यूरिंग डी एक्साइटेशन आपकी रेडिएशन एमिट होंगी, यानी कि एच न्यू रेडिएशन एमिट होंगी, आपकी हीट वगैरह एमिट नहीं होगी। रेडिएशन अगर एमिट हुई तो उस केस में आपको फ्लोरेसेंस देखने को मिलेगा। तो पहली कंडीशन तो ये सेटिस्फाई होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन ये सेटिस्फाई होनी चाहिए कि जो जिन दो इलेक्ट्रॉनिक लेवल पर, ये जो आपके दो इलेक्ट्रॉनिक लेवल है जिनके बीच में आपका रिलैक्सेशन का प्रोसेस चल रहा है, इन दोनों इलेक्ट्रॉनिक लेवल की जो मल्टीप्लिसिटी होनी चाहिए वो सेम होनी चाहिए। यानी कि अगर एक सिंगलेट है तो दूसरा भी सिंगलेट होना चाहिए, बिकॉज इन दोनों की मल्टीप्लिसिटी क्या होती है, वन वन। तो होगा क्या, अगर आप सेम मल्टीप्लिसिटी में ट्रांजिशन शो करेंगे तभी आपको फ्लोरेसेंस मिलेगा। अगर आप डिफरेंट में चले गए, यानी कि सिंगलेट से ट्रिपलेट में चले गए, ट्रिपलेट से सिंगलेट में चले गए, तो इस केस में आपको फ्लोरेसेंस नहीं मिलेगा। चाहे आप ये कंडीशन सेटिस्फाई कर दो कि रिलैक्सेशन के टाइम पे आपकी रेडिएशन निकल रही है, रिलैक्सेशन के टाइम पे अगर रेडिएशन निकल रही है तो उसके बाद भी आपको दो चांसेस होते हैं, फ्लोरेसेंस है या फॉस्फोरेसेंस है। फ्लोरेसेंस तब होगा जब आपकी मल्टीप्लिसिटी चेंज नहीं होगी, यानी कि दोनों इलेक्ट्रॉनिक लेवल जिनके बीच में रिलैक्सेशन हो रहा है, जिनके बीच में ट्रांजिशन हो रहा है, उन दोनों इलेक्ट्रॉनिक लेवल की मल्टीप्लिसिटी अगर सेम है तो बना फ्लोरेसेंस, अगर डिफरेंट है तो बन गया फॉस्फोरेसेंस। तो कंडीशन यही है कि अगर आपको फ्लोरेसेंस कराना है तो रिलैक्सेशन के टाइम पर रेडिएशन एमिट होने चाहिए, साथ ही साथ जिन दो इलेक्ट्रॉनिक लेवल के बीच में रिलैक्सेशन हो रहा है उन दोनों इलेक्ट्रॉनिक लेवल की मल्टीप्लिसिटी सेम होनी चाहिए, तभी आपको फ्लोरेसेंस मिलेगा। तो ये दोनों पॉइंट माइंड पे रखिएगा, मैं आपको अब थ्योरी समझाती हूँ, ठीक है। तो देखो पहला पॉइंट आपको फ्लोरेसेंस का क्या बोल रहा है, ये पॉइंट आपको जिस सब फ्लोरेसेंस किसे कहते हैं, एक बेसिक डेफिनेशन आपको बताएगा। तो यहाँ लिखा हुआ है fluorescence is the emission of light by a substance that has absorbed light or the other electromagnetic radiation. तो देखो ना, फ्लोरेसेंस का एक बेसिक मतलब होता है emission of light by a substance. अगर आपके पास कोई एक सब्सटेंस है और वो क्या कर रहा है, लाइट को एमिट कर रहा है, लाइट मतलब विजिबल लाइट को, ऐसी रेडिएशन जिसे आप ऑब्जर्व कर सकते हैं, ऐसी लाइट को अगर आपका कोई सब्सटेंस एमिट कर रहा है तो उसे आप क्या बोलते हैं, इस फिनोमिना को फ्लोरेसेंस बोलते हैं, और उस सब्सटेंस को आप क्या बोलते हैं, फ्लोरेसेंस सब्सटेंस। तो अभी सब्सटेंस में हम बाद में डिस्कशन लेंगे, अभी जस्ट समझो कि फ्लोरेसेंस मतलब क्या हुआ, बेसिक मतलब रहता है emission of light by a substance. किसी सब्सटेंस के थ्रू किसी लाइट का एमिशन करने को आप क्या बोलते हैं, फ्लोरेसेंस। अब आपका कोई सब्सटेंस है और वो लाइट को एमिट कर रहा है, इसके पीछे का रीजन क्या है, इसके पीछे का रीजन जो मैंने आपको बताया वो है। हुआ क्या, आपका सब्सटेंस जो कि आपको लग रहा है वो लाइट एमिट कर रहा है, तो इसके पीछे का रीजन ये है, इसका रीजन ये है कि इनिशियली आपका जो सब्सटेंस था वो ग्राउंड स्टेट में था, आपने इसमें फोटोन डाले, यानी कि इसको क्या दी, रेडिएशन दी, जिसकी वजह से ये एक्साइटेड लेवल पे पहुँचा। बट एक्साइटेड लेवल तो अनस्टेबल लेवल होती है, तो इसने सोचा कि मैं अगेन क्या है ग्राउंड स्टेट पे आ जाऊँ, यानी कि यहाँ पर रिलैक्सेशन करा दो, यानी कि डी एक्साइटेशन करा दो। तो because of this de excitation, because of this relaxation हुआ क्या, कुछ अमाउंट की रेडिएशन आपको बाहर निकली, और इसी रेडिएशन की बात इसने की है। रेडिएशन मतलब क्या है, the emission of light. Emission of light मतलब क्या हुआ, रेडिएशन की ये बात कर रहा है। तो अगर आपका कोई सब्सटेंस है और वो क्या कर रहा है, लाइट को एमिट कर रहा है, रेडिएशन को एमिट कर रहा है, तो इसे आप बोलते हैं फ्लोरेसेंस। और क्यों कर रहा है उसके पीछे का रीजन मैंने बता दिया कि आपने अपने सब्सटेंस को दिया रेडिएशन, जिसकी वजह से वो एक्साइटेड लेवल पे पहुँचा, बट एक्साइटेड लेवल अनस्टेबल होने की वजह से उसे वापस से ग्राउंड लेवल पे जाना पड़ा। तो जब वो ग्राउंड लेवल पे जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है एमिशन करेगा लाइट का, तो इसी को बोलते हैं फ्लोरेसेंस। कितना सिंपल है, जो हमने ऊपर डिस्कस किया उसी को नीचे रखा है, ठीक है। अब देखो सेकंड पॉइंट आपको क्या बोल रहा है, दूसरा जो पॉइंट है ये भी आपको फ्लोरेसेंस की डेफिनेशन ही बता रहा है। ये बोल रहा है When an incident light fall on a certain substance, they emit visible radiation of a different frequency. This phenomena is known as a fluorescence. तो फ्लोरेसेंस को आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं, तो वही चीज है जो आपके ऊपर बोला था उसी को अगेन इसने दूसरे तरीके से नीचे बोला है। ये बोल रहा है सपोज कीजिए आपके पास एक सब्सटेंस है और इस सब्सटेंस को आपने क्या किया, इंसिडेंट लाइट डाली इसके ऊपर, यानी कि अगर आप किसी सब्सटेंस को इरेडिएट कर रहे हो उसके ऊपर आप इंसिडेंट लाइट डाल रहे हो, सपोज आपने एच न्यू रेडिएशन आपने अपने सब्सटेंस के ऊपर डाली, तो आपके सब्सटेंस ने देन क्या किया, दूसरी रेडिएशन को एमिट किया जो कि विजिबल रीजन में आ रही हो, मतलब आपके सब्सटेंस में आपने रेडिएशन डाला जिसकी वजह से आपके सब्सटेंस ने क्या है विजिबल रेंज की रेडिएशन को बाहर एमिट किया। तो आपने यहाँ से इंसिडेंट रे डाली, और उसके थ्रू क्या आपके सब्सटेंस ने बाहर आपको विजिबल रीजन की रेडिएशन दी, वो भी डिफरेंट फ्रिक्वेंसी की। ऐसा नहीं कि एक ही फ्रिक्वेंसी की आपको रेडिएशन मिलेगी, डिफरेंट फ्रिक्वेंसी की रेडिएशन मिलेगी। इस फिनोमिना को ही आप क्या बोलते हैं, फ्लोरेसेंस। तो देखो यहाँ इसके पीछे भी तो वही कॉन्सेप्ट लग रहा है। पीछे क्या कॉन्सेप्ट लग रहा है कि आपने क्या किया, अपने सब्सटेंस को रेडिएशन दी, जिसकी वजह से वो एक्साइटेड लेवल पे चला गया, बट एक्साइटेड लेवल अनस्टेबल था, जिसकी वजह से वो क्या है, ग्राउंड लेवल पे आया। ग्राउंड लेवल पे जब आया उसने कुछ ना कुछ अमाउंट की रेडिएशन को एमिट की। तो ये जो रेडिएशन आपकी बाहर निकली है वो विजिबल रेंज की है, मैंने ऊपर भी बोला था, ये जो रेडिएशन आपकी बाहर है वो विजिबल रेंज की है, इसे आप देख सकते हैं, इसके कलर को आप देख सकते हैं। तो हो गया क्या, इसी फिनोमिना को आप क्या बोलते हैं, फ्लोरेसेंस। समझ में आया? तो देखो दोनों डेफिनेशन आपको सेम चीज बोल रही है, तो इसको ना मैं आपको एक रफली इस तरीके से समझा सकती हूँ। देखिए ना, मैं आपको यहाँ पे एग्जाम्पल के फॉर्म में दिखाऊं तो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल्स भी ऐड किए हुए हैं, अभी जस्ट रफली एग्जाम्पल बता रही हूँ, बाद में हम प्रॉपर डिस्कशन करेंगे। तो एग्जाम्पल के लिए इसने लिखा हुआ है येलो फॉस्फोरस। तो देखिए लैब में आपको येलो फॉस्फोरस देखने को मिलेगा, तो आपको मालूम पड़ेगा कि येलो फॉस्फोरस क्या है, बिना किसी वजह से खुद पे ही क्या करता है, ग्लो करता है। तो ये जो इमेज है ये किसकी इमेज है, येलो फॉस्फोरस की। तो आप देख सकते हैं ये एक लैंप की तरह आपको अपेयर हो रहा है, बट एक्चुअल में ये एक लैंप नहीं है, ये येलो फॉस्फोरस है जो कि खुद से ही ग्लो कर रहा है। सिमिलरली आपने बहुत सारी ऐसी एक्वेटिक एनिमल्स देखी होंगी जो कि क्या करते हैं, लाइट प्रोड्यूस करते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है जेलीफिश, स्टारफिश, शार्क वगैरह, ये सब क्या है, खुद से ही लाइट प्रोड्यूस करती है। साथ ही साथ आपने अंधेरे पे देखा होगा, अपने आसपास ही देखा होगा कि कुछ लाइट जैसे, मतलब लाइट प्रोड्यूस करने वाले इंसेक्ट्स भी रहते हैं, कीड़े भी रहते हैं, उड़ते रहते हैं और उनमें लाइट जलती है। तो वो किसकी वजह से हो रहा है, ये सारे फिनोमिना किसकी वजह से हो रहा है, उनमें बल्ब वगैरह तो लग ही नहीं रह सकते। उनमें क्या होता है एक्चुअल में फ्लोरेसेंस का फिनोमिना होता है। उनके अंदर क्या होता है, केमिकल रिएक्शंस होती है, जिनकी वजह से क्या होता है वहां पे फ्लोरेसेंस का फिनोमिना होता है। तो फ्लोरेसेंस क्या होता है मैंने इंट्रोडक्शन में बता दिया क्या क्या चीजें वहां पे होती है। तो ड्यूरिंग रिलैक्सेशन क्या है, वो लोग भी क्या करते हैं, कुछ न कुछ अमाउंट की विजिबल रेडिएशन को एमिट करते हैं और उस विजिबल रेडिएशन के करस्पॉन्डिंग कि किस कौन सी विजिबल रेडिएशन को वो एमिट कर रहे हैं, उनके करस्पॉन्डिंग हमको उनका कलर डिफरेंट टाइप का yellow, orange, red, green, blue देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये जो डिफरेंट कलर आपको इन सारी चीजों के देखने को मिल रहे हैं, ये किसकी वजह से मिल रहा है, फ्लोरेसेंस की वजह से। बिकॉज फ्लोरेसेंस का सिंपल मतलब क्या होता है, फ्लोरेसेंस मतलब होता है किसी भी सब्सटेंस के थ्रू लाइट का एमिशन करना, ये क्या होता है फ्लोरेसेंस। और क्यों होता है मैंने आपको रीजन इंट्रोडक्शन पे बता दिया। इतनी चीज क्लियर आई। तो ये सिंपल सा फंडा है फ्लोरेसेंस का। ठीक है, अब आगे सुनेगा, ये बोल रहा है such substance are called as a fluorescence substance. तो फ्लोरेसेंस सब्सटेंस क्या होता है, वो सब्सटेंस जो लाइट को एमिट कर रहा है, ठीक है, विजिबल रेंज की लाइट को एमिट कर रहा है, उस सब के सब्सटेंस को हम क्या बोलते हैं, फ्लोरेसेंस सब्सटेंस। जैसे आपका येलो फॉस्फोरस हो गया, ये सब के सब क्या आपके फ्लोरेसेंस सब्सटेंस, क्योंकि ये फ्लोरेसेंस की वजह से लाइट को जनरेट कर रहा है, लाइट को एमिट कर रहा है। ओके, अब आगे क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है This phenomena is stop as soon as the light is cut off. तो देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपका क्या है, डिफरेंस है किसके बीच में, फ्लोरेसेंस एंड फॉस्फोरेसेंस के बीच का डिफरेंस है। होता ये कि फ्लोरेसेंस का फिनोमिना आपका तब तक ही रहेगा जब तक वहाँ पर को लाइट, मतलब जब तक, मतलब आप बोल सकते हो कि लाइट आपकी तब तक ही रहेगी, सॉरी फ्लोरेसेंस नहीं, लाइट आपको तब तक ही देखने को मिलेगी किसी भी चीज में आपके सब्सटेंस के थ्रू जब तक वहाँ पे फ्लोरेसेंस का फिनोमिना अकर कर रहा होगा। जब वहाँ पे फ्लोरेसेंस का फिनोमिना स्टॉप हो जाएगा तो लाइट का प्रोडक्शन भी क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, यानी कि लाइट भी आपकी क्या हो जाएगी, कट ऑफ हो जाएगी। लेकिन इसी के करस्पॉन्डिंग जो फॉस्फोरेसेंस होता है, फॉस्फोरेसेंस में भी सेम चीज होती है, लेकिन वहाँ पे क्या होगा, आपका फॉस्फोरेसेंस का अगर फिनोमिना खत्म हो गया तो उसकी थोड़ी देर तक लाइट आपकी प्रोड्यूस ही रहती है। ऐसा नहीं है कि आपका फिनोमिना फिनिश, ठीक है, आपका ये क्या है, फिनोमिना फिनिश हो गया और फिनोमिना फिनिश होने के बाद लाइट भी कट ऑफ होगी, ऐसा वहाँ पे नहीं होता है। फ्लोरेसेंस में ये चीज देखी जाती है कि अगर आपका फिनोमिना स्टॉप हो गया तो लाइट का प्रोडक्शन भी, यानी कि लाइट का अपीयरेंस भी क्या होता है, खत्म हो जाता है, यानी कि लाइट कट ऑफ हो जाती है। ओके, आगे क्या बोल रहा है, it is a form of luminescence. ये क्या है, एक टाइप का लुमिनिसेंस है। तो अब बात करते हैं लुमिनिसेंस क्या होता है। तो लुमिनिसेंस को मैंने नीचे लिखा हुआ है। तो ये बोल रहा है luminescence is a emission of light produced by the method other than heat. Luminescence is caused by the movement of electron in a different electronic state. तो ये क्या बोल रहा है ना, लुमिनिसेंस आपका वो फिनोमिना है जिसमें आपका क्या होता है, लाइट का प्रोडक्शन होता है जो कि हीट के अलावा किसी भी फॉर्म में हो सकती है। यानी कि अगर आपने लाइट का प्रोडक्शन किया but other than heat, heat के फॉर्म में नहीं होनी चाहिए, हीट के अलावा किसी भी फॉर्म में अगर लाइट प्रोड्यूस हो रही है, लाइट एमिट हो रही है, तो इस टाइप के फिनोमिना को आप बोलते हैं ल्यूमिनेसेंस। क्योंकि देखो अगर वो हीट के फॉर्म में एमिट होगी तो हीट के फॉर्म में कब एमिट होती है लाइट, जब आप सो सॉरी जब आप नॉन रेडिएटिव प्रोसेस की बात करते हैं, और नॉन रेडिएटिव प्रोसेस में फ्लोरेसेंस इंक्लूड नहीं होता, फ्लोरेसेंस इंक्लूड होता है रेडिएटिव प्रोसेस में। इस वजह से हमने बोला कि ल्यूमिनेसेंस मतलब क्या हुआ कि अगर आपका कोई सब्सटेंस लाइट को एमिट कर रहा है, एनर्जी को एमिट कर रहा है, बट हीट के अलावा किसी भी फॉर्म में, रेडिएशन के फॉर्म में, फोटोन्स के फॉर्म में, बट हीट के फॉर्म में नहीं होना चाहिए बस। तो इस टाइप के फिनोमिना को बोलते हैं लुमिनेसेंस। और लुमिनेसेंस क्यों अकर करता है, मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से in a different electronic state. तो ये चीज तो हम डिस्कस कर रहे हैं, आपके पास डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक स्टेट होता है और इन डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक स्टेट में जब इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होता है तो वो कुछ ना कुछ अमाउंट की एनर्जी को रिलीज करते हैं। तो उसी एनर्जी की यहाँ पे बात की गई है कि ल्यूमिनेसेंस आपका तब अकर होगा जब डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक स्टेट में इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होगा, इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट की वजह से वो कुछ ना कुछ अमाउंट की एनर्जी को रिलीज करेंगे। तो ये जो एमिशन ऑफ लाइट है, ये जो एमिशन ऑफ एनर्जी है, इसी को आप क्या बोलते हैं, लुमिनेसेंस। कितना सिंपल सा है। अब ये जो लुमिनेसेंस है ये भी आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो देखिए लुमिनेसेंस में आपके अलग अलग टाइप्स होते हैं, जैसे बायोलुमिनेसेंस आपको देखने को मिलेगा, कीमोलुमिनेसेंस आपको देखने को मिलेगा, फॉस्फोरेसेंस मिलेगा, फ्लोरेसेंस मिलेगा। तो आपके सिलेबस में फ्लोरेसेंस और फॉस्फोरेसेंस तो है, बट बायोलुमिनेसेंस और कीमोलुमिनेसेंस नहीं है। बट मैंने जैसे इनका रफली इंट्रोडक्शन दे दिया है कि बायोलुमिनेसेंस क्या होता है, कीमोलुमिनेसेंस क्या होता है, तो मैं रफली इतना बोलती हूँ कि बायोलुमिनेसेंस और कीमोल्यूमिनेसेंस में बस डिफरेंस इतना है, दोनों आपकी सेम ही चीज है। दोनों के केस में जो आपका सब्सटेंस है वो लाइट एमिट करेगा विजिबल रेंज की, जिसकी वजह से लाइट आपको अपेयर होगी। पर डिफरेंस ये है कि बायोलुमिनेसेंस आपको कहाँ मिलेगा, जो आपकी बायोलॉजिकल थिंग्स है, जैसे आपके एनिमल्स हो गए, जैसे जेलीफिश है, स्टार फिश है, स्टार्क वगैरह, मैंने इनकी इमेज ऐड की है तो आप देख सकते हैं ये आपको डिफरेंट कलर में अपेयर हो रहा है, कोई ब्लू, कोई रेड, कोई ग्रीन, डिफरेंट डिफरेंट कलर में अपेयर हो रहा है। तो ये जो फिनोमिना अकर कर रहे हैं इन एक्वेटिक एनिमल में, इन बायोलॉजिकल एनिमल्स में, तो इसी को हम बोलते हैं बायोलुमिनेसेंस। लेकिन केमिलुमिनेसेंस क्या होता है, जब आपका जो ये एमिशन ऑफ लाइट है, जो आपका अपीयरेंस ऑफ लाइट है, वो एक केमिकल रिएक्शन की वजह से हो और किसी केमिकल सब्सटेंस में हो, जैसे येलो फॉस्फोरस, तो इसे हम क्या बोलते हैं, केमिलुमिनेसेंस। तो बट डिफरेंस इतना ही चीज आपने यहाँ पर लिखना है, ठीक है। बायोलुमिनेसेंस आपका एक टाइप का नेचुरल फिनोमिना है, यानी कि खुद ब खुद हो रहा है, हम नहीं करा रहे। और केमी, जो केमिलुमिनेसेंस है वो किसकी वजह से हो रहा है, बाय केमिकल रिएक्शन हो रहा है। तो जस्ट इतना सा आपका डिफरेंस यहाँ पे आपको अराइज होता है केमिलुमिनेसेंस और बायोलुमिनेसेंस पे। बाकी ये अगर एक टाइप का ल्यूमिनेसेंस है तो इसका मतलब ही ये हुआ कि इस टाइप के फिनोमिनाज में आपको क्या देखने को मिलेगा, appearance of light, visible light आपको देखने को मिलेगी आपके सब्सटेंस के ऊपर। तो बस ये होता है लुमिनेसेंस और इसी का एक पार्ट होता है फ्लो, फ्लोरेसेंस। इतनी चीज क्लियर आई। तो ये जैसे आपने यहाँ पर को बात करनी है। तो देखो फ्लोरेसेंस और फॉस्फोरेसेंस में बात सेम है, दोनों ही आपको लाइट प्रोड्यूस करेंगी, बट कैसे प्रोड्यूस कर रही है। फ्लोरेसेंस में जो ट्रांजिशन हो रहा है वो किसमें हो रहा है, सेम स्टेट में हो रहा है, और फॉस्फोरेसेंस में जो ट्रांजिशन हो रहा है वो डिफरेंट स्टेट में हो रहा है। सिमिलरली बायोलुमिनेसेंस और कीमोलुमिनेसेंस भी तो लाइट ही प्रोड्यूस कर रही है, लेकिन बायोलुमिनेसेंस नेचुरल फिनोमिना है जो कि आपके किसमें हो रहा है, आपके ऑर्गेनिज्म है, जो बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म है, जैसे आपके फिशेस हो गई, जेलीफिश, स्टार्क फिश, स्टार्क हो गया, आपके फायर फ्लाइज हो गई, ये सबके सब क्या है, कुछ स्पार्कल छोड़ता है। ये किसकी वजह से छोड़ रहा है, लुमिनेसेंस की वजह से तो छोड़ रहा है, बट ये एक बायोलॉजिकल फिनोमिना के अंदर इंक्लूड हो रहा है, इसलिए इसे हम इसे बायोलुमिनेसेंस कहते हैं। सिमिलरली केमिलुमिनेसेंस में भी सेम है, यहाँ पे आपका जो केमिकल सब्सटेंस है ये भी आपको लाइट छोड़ेगा जिसे आप अपेयर कर सकते हैं, लेकिन ये कहाँ हो रहा है, बाय केमिकल रिएक्शन और केमिकल सब्सटेंस में हो रहा है, जैसे येलो फॉस्फोरस, इस वजह से हम इसे कह रहे हैं केमिलुमिनेसेंस। तो सारे के सारे लुमिनेसेंस सेम ही वर्क कर रहे हैं, लाइट ही एमिट कर रहे हैं, लेकिन कौन सी जगह कर रहे हैं, किस टाइप से कर रहे हैं, किस वे में कर रहे हैं, इस वजह से आपको फोर टाइप के लुमिनेसेंस मिलते हैं, बायोलुमिनेसेंस, कीमोलुमिनेसेंस, फॉस्फोरेसेंस और फ्लोरेसेंस। इतनी चीज क्लियर आई। तो ये जैसा आपने पॉइंट लिखना है फ्लोरेसेंस के अंदर। तो अब नेक्स्ट पॉइंट सुनेगा, ये चीज डिस्कस हुई। अब देखो अब आगे क्या बोल रहा है ये, ये बोल रहा है most of the cases the emitted light having a longer wavelength, smaller frequency and therefore the lower energy than the absorb radiation. तो होता ये है कि बोल रहा अगर आप फ्लोरेसेंस का केस देखेंगे तो फ्लोरेसेंस के केस में आपको generally most of the cases में ये देखने को मिलेगा, जो आपकी एमिटेड लाइट है, जो आपकी एमिट हुई है, एक ने तो एक लाइट तो आपकी एब्जॉर्ब हुई, एक लाइट सब्सटेंस के थ्रू क्या हुई, एमिट हुई। तो ये बोल रहा है ये जो लाइट आपकी बाहर एमिट हुई है इसकी wavelength most of the cases में क्या होती है, ज्यादा होती है कंपेयर टू ऑब्जॉर्ब रेडिएशन। ये आपकी अब्जॉर्ब रेडिएशन है, ये आपकी एमिशन वाली रेडिएशन है। तो एमिशन रेडिएशन की जो वेवलेंथ होती है वो हमेशा क्या होती है, ग्रेटर होती है कंपेयर टू ऑब्जर्व रेडिएशन की वेवलेंथ से।
जिस वजह से हम बोल सकते हैं अगर वेवलेंथ ज्यादा है तो फ्रीक्वेंसी कम हो गई, साथ ही साथ एनर्जी की वैल्यू भी कम होगी कंपेयर टू एब्जॉर्ब रेडिएशन। मतलब आपके सब्सटेंस को जो आपने रेडिएशन डाली थी, जिससे जो आपने इसे रेडिएट किया था, उस एब्जॉर्ब रेडिएशन की वेवलेंथ कम होगी, फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी और एनर्जी भी क्या होगी, ज्यादा होगी। और इसी के करस्पॉन्डिंग जो रेडिएशन आपके सब्सटेंस के थ्रू एमिट हुई है उस रेडिएशन की वेवलेंथ तो ज्यादा होगी लेकिन फ्रीक्वेंसी और एनर्जी की वैल्यू क्या होगी, कम होगी। बस इतनी चीज आपने माइंड पर रखनी है कि फ्लोरेसेंस के केस में ये वाली शिफ्ट आपको देखने को मिलती है, ठीक है। साथ ही साथ एक और चीज बोल रहा है कि fluorescence is a type of luminescence occur in a gas, liquid, solid, chemical substance. तो ये बोल रहा है फ्लोरेसेंस क्या है, एक टाइप का टाइप ऑफ लुमिनेसेंस है, ये तो हमने देख लिया, लेकिन ये क्या है, सारे स्टेट में अकर करता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस, सारे टाइप के केमिकल सिस्टम में आपको अकर करते हुए देखने को मिलेगा, ठीक है। अब देखिए बाकी क्या बोल रहा है, अब आपको मैकेनिज्म लिखनी है, यानी कि आप कैसे फ्लोरेसेंस की मैकेनिज्म लिख सकते हैं वो आपने बताना है। मैकेनिज्म मतलब क्या क्या स्टेप आपने फॉलो किए ड्यूरिंग फ्लोरेसेंस, तो वो चीज बतानी है। तो हमने क्या क्या स्टेप फॉलो किए इसे यहाँ पर लिखा हुआ है। ये बोल रहे हैं fluorescence is brought about the absorption of a photon in a singlet ground state S zero promoted to a singlet excited state S one. तो हमने क्या किया, हमारे पास पहले एस जीरो स्टेट थी, देखिए पहले हमारे पास एस जीरो स्टेट थी, एस जीरो स्टेट में जो इलेक्ट्रॉन थे उन्होंने एब्जॉर्प्शन किया रेडिएशन का, जिसकी वजह से क्या है वो सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट में गए। ट्रिपलेट में हमको नहीं जाना, ट्रिपलेट में जब हम फॉस्फोरेसेंस की बात करेंगे तब जाएँगे। तो हम बोलेंगे कि यहाँ पे क्या हुआ, एब्जॉर्प्शन हुआ रेडिएशन का, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन क्या है एस जीरो स्टेट से एस वन स्टेट यानी कि एक्साइटेड स्टेट में चले गई। देन उसके बाद क्या लिखा हुआ है कि हाँ देखो सिंगलेट स्टेट से कहाँ चलेगी, एक्साइटेड स्टेट में। उसके बाद क्या हुआ, the spin of electron is still paired with the ground state electron. तो ये क्या बोल रहा है, अभी भी यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, जो इलेक्ट्रॉन का स्पिन है वो क्या है, पेयर्ड है, क्योंकि देखो आप सिंगलेट स्टेट में गए हो, सिंगलेट स्टेट में मैंने क्या बोला, इलेक्ट्रॉन का स्पिन क्या रहता है, पेयर्ड रहता है। एक आपका, आपने यहाँ से एंटी मैंने गलत बना दिया था, ठीक है, मिस्टेक से, बट मैंने आपको जो समझाया था वो चीज सही था, ये गलती से हो गया। तो होगा क्या, यहाँ आपका इलेक्ट्रॉन कुछ इस टाइप से होंगे एंटी पैरेलल, आपने अगर इस इलेक्ट्रॉन को उठाया है तो ये भी ऊपर जाके अपनी ही स्पिन में रहेंगे, यानी कि जब आप सिंगलेट की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉन की स्पिन आपकी एंटी पैरेलल रहती है, जब आप ट्रिपलेट की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉन की स्पिन क्या हो जाती है, पैरेलल। तो यहाँ बोल रहा है कि इलेक्ट्रॉन की स्पिन में कोई भी चेंज नहीं आएगा, ठीक है। अब आगे क्या होगा, ये बोल रहा है एज ए एक्साइटेड मॉलिक्यूल, ये बोल रहा है as a excited molecule return to a ground state. आपको पता है एक्साइटेड स्टेट में तो कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं कर सकती, तो वो वापस से ग्राउंड स्टेट में आएगी। At in involve the emission of a photon to a lower energy which is corresponding to a longer wavelength and the absorption photon, ठीक है, देन द एब्जॉर्प्शन फोटोन। तो इसका मतलब क्या हुआ, तो ये बोल रहे जो आपकी एक्साइटेड स्टेट में जो आपका मॉलिक्यूल पहुँचा था, जो जो इलेक्ट्रॉन पहुँचा था, वो अगेन कहाँ आएगा, ग्राउंड स्टेट में, बिकॉज एक्साइटेड स्टेट तो आपकी अनस्टेबल रहती है, जिसकी वजह से जब वो एक्साइटेड से ग्राउंड स्टेट में आएगा, इसे आप बोलते हैं रिलैक्सेशन या फिर डी इसके टाइम पे क्या होगा, एमिशन ऑफ फोटोन, फोटोन का एमिशन होगा और यहाँ जो आपकी फोटोन्स बाहर निकलेंगी इनकी एनर्जी क्या होगी, कम होगी। क्यों होगी, मैंने आपको यहीं पे बोला था कि जब भी आप फ्लोरेसेंस कराते हैं तो इसमें जो एमिटेड लाइट होती है इनके लिए जो एनर्जी की वैल्यू होती है वो कम होती है और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू भी कम होती है बिकॉज वेवलेंथ इनकी क्या होती है, ज्यादा होती है। तो इस वजह से लिखा है कि ये जो आपकी लाइट जो एमिट हुई है इसके लिए जो फोटोन्स की एनर्जी है वो आपकी क्या होगी, कम होगी, लेकिन वेवलेंथ क्या होगी, वो क्या होगी, लॉन्गर वेवलेंथ की होगी कंपेयर टू एब्जॉर्ब फोटोन। ओके, अब इसकी मैकेनिज्म क्या लिखी है, वही चीज है। मॉलिक्यूल पहले एस जीरो स्टेट में था, आपने इसे फोटोन दिया और ये एक्साइटेड होके कहाँ चला गया, एस वन स्टेट। अब एस वन स्टेट आपकी अनस्टेबल स्टेट होती है तो वापस से ये ग्राउंड स्टेट में आया। तो ग्राउंड स्टेट के आते टाइम पे इसने एच न्यू रेडिएशन, वो भी देखो एच न्यू तो आपकी एब्जॉर्ब लाइट है, एच न्यू डैश आपकी क्या है, एमिशन लाइट है जो एमिट हुई है। तो ये जो आपकी एच न्यू डैश है, जो आपने ये एच न्यू डैश आपने निकाल रहा है, ये जो आपकी एमिशन रेडिएशन है, इसी को आप क्या बोलते हैं, फ्लोरेसेंस। बस आपने इस मैकेनिज्म के थ्रू बताना है, आसान था। सिमिलरली कि अब लास्ट में इसका Diagram डिस्कस कर लेते हैं। तो Diagram तो वही है जो मैं आपको लास्ट से डिस्कस कराते आ रही हूँ। देखिए जैसे मैं आपको लास्ट के लेक्चर से बताती आ रही हूँ वही चीज है। ये बोल रहा है इनिशियली आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल कहाँ प्रेजेंट है, एस जीरो स्टेट, ये आपकी ग्राउंड स्टेट है। इसके ऊपर आपको एक्साइटेड स्टेट मिली है, S two state, S one state, T one state. तो देखो ये तीनों ही आपकी एक्साइटेड स्टेट है, लेकिन एनर्जी के बेसिस पर अरेंज करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा एस टू की एनर्जी सबसे ज्यादा, देन एस वन की, देन टी वन की। क्यों? क्योंकि देखो एस टू तो आपका हायर एनर्जी लेवल है compare to S one and T one, तो इसकी तो होनी चाहिए। लेकिन एस वन और टी वन दोनों की दोनों फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट है, अगर आप इनको कंपेयर करेंगे तो मैंने क्या बोला, सिंगलेट की एनर्जी ट्रिपलेट से ज्यादा होती है, इसलिए एस वन की एनर्जी को हमने ज्यादा किया है, टी वन की एनर्जी को थोड़ा नीचे रखा है। ठीक है, अब हुआ क्या, देखो वही चीज, आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल इनिशियली कहाँ प्रेजेंट था, एस जीरो स्टेट में, इसने लाइट को अब्सॉर्ब किया और कहाँ चला गया, अपनी एक्साइटेड स्टेट में। बट एक्साइटेड स्टेट में रहना पॉसिबल नहीं है, तो क्या करेगा आपका इलेक्ट्रॉन, वापस से एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में आएगा। तो अगर ये एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में आ रहा है और इस टाइम पे जो लाइट आपकी एमिट हो रही है वो किसके फॉर्म में हो रही है, in the form of radiation, यानी कि यहाँ जो लाइट आपकी निकल रही है वो in the form of radiation निकाल रही है, मतलब किसी भी फॉर्म में हो सकती है अदर देन हीट, हीट के फॉर्म में नहीं होनी चाहिए, रेडिएशन के फॉर्म में होनी चाहिए, फोटॉन्स के फॉर्म में होनी चाहिए। तो उस केस में ये जो फिनोमिना होगा इसे आप बोलेंगे फ्लोरेसेंस, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ जो आपका ट्रांजिशन हो रहा है वो सेम ऐसे इलेक्ट्रॉनिक लेवल्स के बीच में हो रहा है जिनकी स्पिन मल्टीप्लिसिटी वैल्यू क्या है, सेम है। आप एस की देखोगे तो यहाँ वन आएगी, एस जीरो की देखोगे तो वन आएगी, लेकिन अगर आप टी से जाते तो इसकी होती थ्री, इसकी होती वन, तो ये चीज आपकी फ्लोरेसेंस ना होके क्या बन जाती, फॉस्फोरेसेंस। समझ में आया? तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। देखिए आपने अगर प्रीवियस लेक्चर्स देखे तो मेरे को डेफिनेटली इतनी चीज तो बोल सकती हूँ कि आपको चीजें डेफिनेटली क्लियर आई होंगी। ठीक है, अब देखिए अब आगे बात करते हैं। अब आया हमारा टाइप्स ऑफ फ्लोरेसेंस। तो देखो फ्लोरेसेंस को हमने डिस्कस कर लिया, फ्लोरेसेंस क्या है, मैकेनिज्म क्या है, Diagram क्या है, एग्जाम्पल क्या है, मैंने सब डिस्कस करा दिया।
नाउ अब लास्टली एक और चीज डिस्कस कर लेते हैं, which is types of fluorescence. Fluorescence के टाइप्स भी आपको देखने को मिलते हैं, ये टाइप्स क्या हैं उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो जनरली क्या है, फ्लोरेसेंस के दो टाइप होते हैं। First one is resonance fluorescence, second one is sensitize fluorescence. तो ये दोनों टाइप के फ्लोरेसेंस को हम डिस्कस करते हैं, ज्यादा कुछ डिस्कस नहीं करना, इनकी डेफिनेशन एंड एग्जाम्पल को डिस्कस कर लेते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा। देन इसको डिस्कस करके लेक्चर को फिनिश कर देते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं resonance fluorescence, first type of fluorescence थे। तो रेजोनेंस फ्लोरेसेंस क्या होता है सुनिएगा, ये बोल रहा है when an incident light fall on a certain substance it emit the light of the same frequency as the incident light. This type of phenomena is called as a resonance fluorescence. तो कितना आसान है, देखिए मैंने आपको ऊपर भी बोला था कि जब भी आप क्या करते हैं फ्लोरेसेंस पढ़ते हैं, एक मिनट सो सॉरी, जब भी आप क्या करते हैं फ्लोरेसेंस पढ़ते हैं तो फ्लोरेसेंस के केस में क्या होता है, यहाँ पर लिखा हुआ है, ये बोल रहा है in most of the cases the emitted light having a longer wavelength, smaller frequency, therefore the lower energy than the absorb radiation. इसका मतलब क्या हुआ, देखिए आपको पता है आपके पास दो टाइप की रेडिएशन है। पहली रेडिएशन तो वो है जो सब्सटेंस के ऊपर, अ, अ, क्या हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है, सब्सटेंस के थ्रू एब्जॉर्ब हो रही है, जिसे आप बोल सकते हैं इंसिडेंट रेडिएशन। दूसरी रेडिएशन है जो बाहर की ओर एमिट हो रही है, ये आपकी क्या है, एमिट होने वाली रेडिएशन है, ठीक है, एमिटेड लाइट है, ठीक है। अब होता क्या है, इन दोनों लाइट की फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ में डिफरेंस होता है, मैंने आपको बताया था। जनरली क्या बोल रहा है, जो आपकी एमिटेड लाइट होती है, जो आपकी लाइट बाहर एमिट हो रही है, इसके लिए जो वेवलेंथ होता है, इसके लिए जो लैम्डा होता है वो ज्यादा होता है, लेकिन इसके लिए जो फ्रीक्वेंसी और एनर्जी की वैल्यू होती है वो कम होती है। और आपकी जो इंसिडेंट लाइट है इसके लिए वेवलेंथ की वैल्यू कम होती है, लेकिन फ्रीक्वेंसी और एनर्जी की वैल्यू क्या होती है, ज्यादा होती है। किसके केस में, जब भी आप फ्लोरेसेंस का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर को पर्टिकुलरली रेजोनेंस फ्लोरेसेंस पढ़ रहे हैं तो रेजोनेंस फ्लोरेसेंस के केस में आपको क्या देखने को मिलेगा, ये जो इंसिडेंट लाइट है और ये जो आपकी एमिटेड लाइट है, दोनों की वेवलेंथ में या फिर आप बोल सकते हैं दोनों की फ्रीक्वेंसी में क्या है, कोई भी डिफरेंस नहीं आता। आप जितने अमाउंट की इंसिडेंट लाइट डालेंगे उतने ही अमाउंट की आपको एमिटेड लाइट भी देखने को मिलेगी, यानी कि ऐसा नहीं होगा कि आपने एब्जॉर्ब की वाली लाइट की फ्रीक्वेंसी अलग है और एमिटेड की फ्रीक्वेंसी अलग है, ऐसा नहीं होता। रेजोनेंस, अगर आप रेजोनेंस फ्लोरेसेंस पढ़ेंगे तो रेजोनेंस फ्लोरेसेंस के केस में जो इंसिडेंट लाइट है और जो आपकी रिफ्लेक्टेड लाइट है, जो आपकी एमिटेड लाइट है, दोनों ही लाइट की जो फ्रीक्वेंसी होगी वो क्या होगी, सेम होगी। तो ये जो कॉन्सेप्ट आता है यहाँ पे, इसे आप पर्टिकुलरली क्या बोलते हैं, रेजोनेंस फ्लोरेसेंस। ओके, अब इसका यहाँ पे आगे क्या बोल रहा है, देखो अब नेक्स्ट क्या बोल रहा है, नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है, in the case, in this case the absorption energy is immediately emitted back within a time interval of a ten to the power minus eight second. इसका मतलब क्या हुआ, तो देखो ये चीज मैंने आपको पहले भी बोली थी कि जब भी आप फ्लोरेसेंस पढ़ते हैं तो ये फ्लोरेसेंस का फिनोमिना क्या है, वैसे ही स्टॉप होगा जैसे ही आप इंसिडेंट लाइट देना बंद कर दोगे। मतलब देखो होता क्या आपको पता है, फ्लोरेसेंस में हम सिंपली यही तो करे थे, ये आपका सपोज रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है, इस रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के ऊपर आपने एच न्यू रेडिएशन डाली, जिसकी वजह से रिएक्टेंट मॉलिक्यूल एक्साइटेड स्टेट में पहुंचा, बट एक्साइटेड स्टेट अनस्टेबल होने की वजह से इसने रिलैक्सेशन के थ्रू ग्राउंड स्टेट पर पहुंचा।
तो जब ये रिलैक्सेशन करा रहा था, जब ये ग्राउंड स्टेट में आ रहा था एक्साइटेड स्टेट से, तो इसने कुछ अमाउंट की लाइट को क्या कर दिया, एमिट कर दिया। यानी कि आपको क्या हुआ, यहाँ पे एमिशन लाइट देखने को मिली और इस एमिशन लाइट की वजह से आपको आपका कॉम्प्लेक्स क्या है, ये जो आपका कंपाउंड है ये कलर्ड अपेयर हो रहा है। सिंपल सी बात, यानी कि हमारे पास यहाँ पे दो टाइप की लाइट है, एक आपकी एब्जॉर्ब लाइट यानी कि जहाँ से एब्जॉर्प्शन हुआ, ठीक है, और दूसरी है आपकी एमिटेड लाइट, ठीक है। इसको मैं आपको इसके थ्रू दिखाऊं तो देखो, एक लाइट तो है आपकी एब्जॉर्प्शन जिसके थ्रू एब्जॉर्प्शन हुआ, एक ये लाइट है, एक है आपकी एमिटेड लाइट जिसे आप फ्लोरेसेंस कहते हैं। तो होता ये है कि फ्लोरेसेंस के केस में पर्टिकुलरली ये देखा जाता है कि जब तक आप यहाँ से एब्जॉर्प्शन वाली लाइट देंगे, यानी कि जब तक आप अपने सैंपल को, अपने रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को बाहर से रेडिएशन देंगे, एच न्यू रेडिएशन देंगे, और आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल जब तक इस एच न्यू रेडिएशन को एब्जॉर्ब करेगा तब तक ही ये फ्लोरेसेंस का फिनोमिना चलेगा। अगर आपने यहाँ से लाइट देना बंद कर दिया, यानी कि सपोज कीजिए आपने इंसिडेंट रेडिएशन डालना अपने रिएक्टेंट के ऊपर बंद कर दिया, यानी कि आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल कोई भी लाइट को अब्जॉर्ब नहीं कर रहा है, देन उस केस में तुरंत, मतलब विद इन अ सेकेंड, मतलब उसी टाइम पे, पर्टिकुलर उसी टाइम पे आपको ये फ्लोरेसेंस का फिनोमिना देखना भी बंद हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे बोलूं कि सपोज करो ये आपकी इंसिडेंट लाइट है ना, इसे मैं अगर सोर्स का नाम दे दूं, तो अगर आपने सोर्स को ही बंद कर दिया, यानी कि इंसिडेंट लाइट डालना ही बंद कर दिया अपने रिएक्टेंट मॉलिक्यूल पे, तो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को लाइट ही नहीं मिलेगी। लाइट नहीं मिलने की वजह से लाइट एमिट ही नहीं करेगा, तो यहाँ पे एमिशन ऑफ लाइट भी क्या होगा, तुरंत स्टॉप हो जाएगा, थोड़ा सा भी टाइम गैप नहीं होगा, तुरंत स्टॉप हो जाएगा। लेकिन ये चीज आपको सिर्फ फ्लोरेसेंस के इसमें देखने को मिलती है, फॉस्फोरेसेंस में ऐसा नहीं होता। देखिए फॉस्फोरेसेंस को जब मैं इसके बाद आपको पढ़ाऊंगी तो फॉस्फोरेसेंस को क्या बोला जाता है, डिले फ्लोरेसेंस। क्यों? क्योंकि फॉस्फोरेसेंस में ये चीज देखने को मिलेगी लेकिन थोड़ी देर में, मतलब जैसे आपने यहाँ से सोर्स को स्टॉप कर दिया, यानी कि इंसिडेंट लाइट को डालना बंद कर दिया, तो जैसे आप लाइट को बंद करोगे डालना, इंसिडेंट लाइट को डालना बंद करोगे, तो उसी टाइम पर पर्टिकुलरली लाइट का एमिट होना भी स्टॉप नहीं होगा। कुछ टाइम बाद, मतलब थोड़े सेकंड लगेंगे, थोड़ा टाइम होगा, और धीरे धीरे आपकी जो ये एमिटेड लाइट है ये स्टॉप होगी। समझ में आ रहा? ऐसा नहीं होगा कि यहाँ से आपने बंद किया तो ये भी बंद हो गया, यहाँ से आप बंद करोगे तो ये धीरे धीरे लाइट को एमिट करना क्या करेगा, छोड़ेगा। समझ में आया? तो इस वजह से क्या है, हम फॉस्फोरेसेंस को क्या कहते हैं, डिलेड फ्लोरेसेंस भी बोलते हैं। तो यहाँ पे वही चीज लिखी है कि फ्लोरेसेंस के केस में क्या होगा, within a time interval of ten to the power minus eight second में ही आपको ये फिनोमिना खत्म होते हुए दिखेगा। मतलब जैसे आपने सोर्स स्टॉप किया वैसे ही within a ten to the power minus eight second के अंदर ही आपकी एमिटेड लाइट भी स्टॉप हो जाएंगी। समझ में आया? नेक्स्ट इसका एग्जाम्पल क्या बोल क्या है, रेजोनेंस फ्लोरेसेंस का एग्जाम्पल क्या है, मतलब कहाँ आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी, इंसिडेंट लाइट की वेवलेंथ आपकी रिफ्लेक्टेड लाइट और एमिशन लाइट के इक्वल है। तो एग्जाम्पल के लिए बोल रहा है when Hg vapour Are exposed to a UV light of the wavelength of a 2537 angstrom. It is excited and emitted radiation of the same wavelength, same wavelength 2537 angstrom. इसका मतलब क्या है? ये बोल रहे सपोज कीजिए आपने रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के फॉर्म में क्या लिया, Hg वेपर, और इसे आपने एक्सपोज किया, यानी कि इसे आपने इरेडिएट किया with the help of UV light. तो इरेडिएट करने की वजह से क्या हुआ, इसमें एक्साइटेशन हुआ, बट एक्साइटेशन की वजह से तो आप एक्साइटेड स्टेट में तो चीजों को रख नहीं सकते। एक्साइटेड स्टेट्स की वजह से क्या हुआ, ये यहाँ पर रिलैक्सेशन फिनोमिना शो करेगी और रिलैक्सेशन के टाइम पे आपको क्या है, कुछ ना कुछ एमिटेड रेडिएशन मिलेगी। तो आप इस पर्टिकुलर केस पर देखेंगे कि जो आपकी एमिटेड रेडिएशन है इसकी जो वेवलेंथ है वो है 2537 एंगस्ट्रॉन्ग, और जो आपकी इंसिडेंट लाइट है जिसके, जिसके थ्रू आपने अपने रिएक्टेंट मॉलिक्यूल में एक्साइटेशन कराया था, जो आपकी इंसिडेंट लाइट है उसकी भी आपकी वेवलेंथ क्या है, कितनी है, 2537 एंगस्ट्रॉन्ग। यानी कि दोनों इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड, दोनों लाइट, इंसिडेंट या फिर एमिटेड लाइट, दोनों की वेवलेंथ क्या है, इक्वल है। इट मीन्स जब आपकी वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, एनर्जी इक्वल होती है इंसिडेंट की और आपकी एमिटेड की, तो उस केस में जो आपको फ्लोरेसेंस मिलता है उसे पर्टिकुलरली आप क्या बोलते हैं, resonance fluorescence. But most of the cases में आपको रेजोनेंस फ्लोरेसेंस नहीं मिलता। नॉर्मली क्या होता है, जो आपकी इंसिडेंट लाइट है और जो आपकी एमिटेड लाइट है, दोनों के बीच में energy difference, frequency difference, wavelength difference देखने को मिलता है। बट बहुत रेयर केस ऐसे होते हैं जहां पे आपको दोनों की फ्रीक्वेंसी, एनर्जी, वेवलेंथ क्या है, मैच होते हुए दिखती है, इक्वल होते हुए दिखती है। तो उस टाइप के फ्लोरेसेंस को एक पर्टिकुलर नाम दिया जाता है, बोला जाता है रेजोनेंस फ्लोरेसेंस। इतनी चीज क्लियर आई। अब सेकंड क्या है आपका सेंसिटाइज्ड फ्लोरेसेंस। तो सेंसिटाइज्ड फ्लोरेसेंस का मतलब क्या है, देखो सेंसिटाइज्ड फ्लोरेसेंस का मतलब ये हुआ, ये बोला there are many substance which are, which are not fluorescent, but when they are mixed with the fluorescent substance they begin to exhibit a fluorescence. This phenomena is called as a sensitized fluorescence. इसका मतलब क्या है, ये बोल रहा है आपके पास वैसे बहुत सारे ऐसे सब्सटेंस हैं जो कि क्या है, नॉन फ्लोरेसेंस है, मतलब उनमें आपको ये फिनोमिना नहीं देखने को मिलेगा कि आपने उसे इरेडिएट किया with the help of H nu radiation और वो एक्साइट हुआ, देन वो अगेन ग्राउंड स्टेट में आया, रिलैक्सेशन हुआ, रिलैक्सेशन के टाइम पे उसने कुछ लाइट को एमिट किया और यहाँ पे फ्लोरेसेंस का फिनोमिना जनरेट हुआ। मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि हर टाइप के सब्सटेंस में आपको फ्लोरेसेंस मिले, बहुत कम ऐसे सब्सटेंस होते हैं जहां फ्लोरेसेंस आपको देखने को मिलता है। तो ये बोल रहा है यहाँ पे लिखा हुआ है many substance which are not fluorescent. अब आपके पास कुछ ऐसे सब्सटेंस भी हैं जो कि फ्लोरेसेंस का फिनोमिना शो नहीं करते, लेकिन अगर आप इन्हें कुछ ऐसे सब्सटेंस के साथ मिक्स कर दे जो फ्लोरेसेंस का फिनोमिना शो करते हैं, तो आपको क्या देखने को मिलेगा कि ये जो नॉन फ्लोरेसेंस सब्सटेंस हैं ये भी क्या करने लगेंगे, फ्लोरेसेंस का फिनोमिना शो करने लगेंगे। इस वजह से हम इसे क्या बोलते हैं, सेंसिटाइज्ड फ्लोरेसेंस। मतलब नॉन फ्लोरेसेंस सब्सटेंस भी आपका फ्लोरेसेंस शो कर रहे हैं जब वो किसी फ्लोरेसेंट सब्सटेंस के कॉन्टेक्ट में आ रहे हैं।
तो इस टाइप के फ्लोरेसेंस को हम पर्टिकुलरली का क्या नाम देते हैं? सेंसिटाइज्ड फ्लोरेसेंस, ठीक है। तो देखो ये एग्जाम्पल क्या बोल रहा है, एग्जाम्पल काफी आसान है। ये बोल रहा है थैलियम, तो ये बोल रहा है जो आपका थैलियम है यह एक टाइप का नॉन फ्लोरेसेंस सब्सटेंस है, यानी कि इसके ऊपर आप फ्लोरेसेंस का फिनोमिना ऑब्जर्व जनरली नहीं करते हैं। लेकिन अगर आप इसे एचजी वेपर के साथ मिक्स कर दो तो क्या होगा, तो यहाँ पे हमने एचजी वेपर का एग्जाम्पल लिया था, एचजी वेपर पे आप फ्लोरेसेंस का फिनोमिना देखते हैं। तो ये बोल रहा है थैलियम को जब आप एचजी वेपर के साथ मिक्स कर देंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि जब आप इसके मिक्सचर को इरेडिएट करेंगे इन द प्रेजेंस ऑफ 2537 एंगस्ट्रॉम की रेडिएशन पे, तो ये फ्लोरेसेंस का फिनोमिना देखने को, मतलब फ्लोरेसेंस का फिनोमिना ऑब्जर्व कराएगा। इसका मतलब क्या हुआ, पहले आपका जो सब्सटेंस था वो नॉन फ्लोरेसेंस था, लेकिन जैसे आपने इसे फ्लोरेसेंस सब्सटेंस के साथ मिक्स कर दिया, इसमें भी आपको फ्लोरेसेंस का फिनोमिना देखने को मिला। तो यहाँ पे क्या हुआ, सेंसिटाइजेशन हुआ, एक चीज की, एक की प्रेजेंस में आके दूसरी चीज भी क्या कर गई, उसी की जैसी बन गई। तो हुआ क्या, इसी को बोलते हैं सेंसिटाइजेशन। तो हम बोल सकते हैं कि ये एक टाइप का कैसा फ्लोरेसेंस है, सेंसिटाइजेशन फ्लोरेसेंस है या फिर सेंसिटाइज्ड फ्लोरेसेंस है। ओके, तो ये दो टाइप के फ्लोरेसेंस भी आपने यहाँ पे डिस्कस करना है फ्लोरेसेंस के अंदर। तो इतनी चीज क्लियर आई, तो बस यहाँ तक हमारा ये टाइप्स भी क्लियर हुआ, ठीक है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। देखिए आपने अगर प्रीवियस लेक्चर्स देखे तो मेरे को इतनी चीज तो बोल सकती हूँ कि आपको चीजें डेफिनेटली क्लियर आई होंगी, ठीक है। तो देखो इतनी चीज क्लियर आई, बस यही तो था आपका फ्लोरेसेंस, तो ज्यादा कुछ नहीं है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अब इसके बाद आएगा फॉस्फोरेसेंस, तो फॉस्फोरेसेंस भी कुछ नहीं करना है, फॉस्फोरेसेंस में चेंज क्या आएगा कि मल्टीप्लिसिटी की वैल्यू चेंज आएगी, बाकी चीजें आपकी एज इट इज रहेगी। यानी कि अगर आप सिंगलेट से सिंगलेट में ना जाके सिंगलेट से ट्रिपलेट में जा रहे हो, जैसे ये है सिंगलेट से सिंगलेट में ना जाके ट्रिपलेट से अगर मैं सिंगलेट में जाऊं तो ये जो ट्रांजिशन होगा इसे आप बोलेंगे फॉस्फोरेसेंस। समझ में आया? तो देखो फॉस्फोरेसेंस को हम नेक्स्ट लेक्चर पे डिस्कस करेंगे। अब इस लेक्चर को यहीं पे फिनिश कर लेते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर पे, तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, लाइक करके जाइएगा और कमेंट्स भी कीजिएगा। साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जितनी भी इन्फॉर्मेशन हमारी रहती है एमएससी के लेक्चर्स के लिए वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो अभी लेक्चर को फिनिश करें, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर पे, तब तक के लिए बाय बाय।